UTTAR PRADESH सरकार में कैबिनेट मंत्री Jaiveer Singh जी हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। निकाय चुनाव का बिगुल बज चुका है, सभी राजनीतिक दल तैयारियों में पूरी तरह से जुटे हुए हैं। बात करते हैं सर, आप लोगों की तरफ से कितनी तैयारियां हैं? जिलों का प्रभार भी सौंपा गया है, जहां के प्रभारी मंत्री वहां तो जिताना ही है और जो जिला है आपका वहां भी जिताना है, ये ऐसा निर्देश मिले हैं आप लोगों को?
नहीं, देखिए, ये तो सबका निर्देश की जरूरत ही नहीं है। सब लोगों की स्वयं की रुचि भी है और दायित्व भी है कि हम लोगों का जो भी प्रभाव क्षेत्र है या जो दायित्व जहाँ है वहाँ हमारे प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी के जीते, ये सीध प्राथमिकता हम लोगों की और उसमें पूरी ताकत लगा के सब लोग काम करेंगे। जहाँ तक चुनाव के निकाय चुनाव की तैयारियों का मसला है, आप देख भी रहे हैं कि आरक्षण की अनंतिम सूची जारी हो गई है और जैसे ही अंतिम आरक्षण, अ, इसकी म-, जो सूची जारी हुई उस पर आपत्तियां आ रही हैं, आपत्तियों का निस्तारण का निर्धारित समय जैसे समाप्त होगा, अंतिम मतदाता सूची का प्रकाशन कर दिया जाएगा और अंतिम मतदाता सूची के प्रकाशन के तत्काल बाद ये सब, आ, आयोग को भेज दिया जाएगा और आयोग मुझे सम-, मैं समझता हूँ कि तत्काल इस पर चुनाव की तिथियों की घोषणा कर देगा।
विपक्ष भी बड़ी मजबूती के साथ चुनाव लड़ रहा है। एक तरफ यहाँ पिछड़ों की आवाज़ उठाई गई और आप लोगों को पिछड़ा विरोधी बताया गया। कल अखिलेश यादव ने कांशी राम की प्रतिमा का अनावरण किया स्वामी प्रसाद मौर्य के कॉलेज में, तो दलित वोट बैंक भी समेटने की तैयारी में लगे हुए हैं वो सब।
देखिए, अ, विपक्ष का अधिकार है कि लोकतंत्र में सभी का अपना अपना अधिकार है कि चुनाव में जाएं और चुनाव में मैक्सिमम अपनी ओर से एफर्ट करें, प्रयास करें, जीतने का प्रयास करें, लेकिन प्रदेश की जनता पूरी तरह भारतीय जनता पार्टी, आदरणीय मोदी जी और योगी जी की नीतियों पर पूरी तरह आशीर्वाद दिए हुए है, पूरी तरह सहयोग दिए हुए है और इस, अ, चुनाव में भी, निकाय चुनाव में भी पूरी तरह परिणाम UTTAR PRADESH में भारतीय जनता पार्टी का कमल खिलाने का काम करेंगे और कमल खिलेगा, ऐसा मुझे भरोसा है। पिछली बार से भी अच्छी सफलता इस बार हम लोग निकाय चुनाव में हासिल करते हुए शहरों में भी अपनी सरकार बनाने का काम करेंगे।
शिवपाल जी कह रहे हैं बेईमानी कर लेते हैं आप लोग, तो ये कहाँ तक सच है? उन्होंने तो कहा कि भाई ये बेईमानी नहीं करेंगे तो इस बार नतीजे समझ में आ जाएंगे कि क्या होंगे।
देखिए, जब जब ये चुनाव हारते हैं तो इन्हें बेईमानी दिखाई पड़ती है, ईवीएम में त्रुटियां दिखाई पड़ती हैं, टेक्निकल कमियां दिखाई पड़ती हैं और चुनाव जीत जाते हैं तो वो सब कुछ इनके लिए ठीक हो जाता है। तो मैं समझता हूँ जनता पे विश्वास करें, जनता के जो भी जनादेश आएगा उसको स्वीकार करना चाहिए और इस तरह के अनर्गल आरोप, बेबुनियाद आरोप, अ, कई बार लगे हैं, लेकिन जिसकी कोई नींव नहीं, जिसका कोई आधार नहीं, वो बेबुनियाद आरोप निरर्थक साबित हुए हैं। भारतीय जनता पार्टी का प्रयास रहता है कि बिल्कुल पारदर्शिता के साथ, ईमानदारी के साथ जनादेश आएगा और जनादेश का सम्मान करना सब लोगों का नैतिक दायित्व है।
शिक्षा आयोग का गठन करने की भी तैयारी सरकार कर रही है और माना जा रहा है कि वो चाहे बेसिक शिक्षा हो, माध्यमिक शिक्षा हो, इसमें स्मार्ट क्लास बनाएंगे हम लोग, टैबलेट, दो दो टैबलेट हर स्कूल को दिए जाएंगे ताकि बच्चे सीख सकें, फेस रीडिंग के ज़रिए उनकी अटेंडेंस लगाई जाएगी। तो ये सारी चीज़ों को लेकर मुख्यमंत्री अभी प्रेजेंटेशन देख रहे हैं, फिलहाल अभी एक घंटे लगभग चलेगा।
देखिए, आपको ये एहसास भी हो रहा होगा कि आदरणीय मोदी जी, योगी जी मोदी जी की सरकार आने से पहले, सत्रह से पहले UTTAR PRADESH में बेसिक शिक्षा हो, माध्यमिक शिक्षा हो, उसके हालात क्या थे, या उच्च शिक्षा हो, किसी को भी ले लें, हालात क्या थे। और आदरणीय योगी जी के नेतृत्व में प्रदेश में सरकार बनने के बाद पूरी तरह हालात बदले हैं, वातावरण बदला है और इस तरह का वातावरण बना है कि पहले कोई भी बच्चा सरकारी स्कूलों में जाने से कतराता था या अभिभावक अपने बच्चे को सरकारी स्कूल में एडमिशन कराने का इच्छा जान नहीं करते, तो वही बच्चे पढ़ते थे जिन बेचारों के पास, गरीबों के पास स्कूल के, अच्छे स्कूल के फीस के पैसे नहीं हुआ करते थे। आज UTTAR PRADESH में कॉन्वेंट स्कूल की तरह ही हम लोगों के जो प्राइमरी स्कूल हैं, बेसिक शिक्षा है, पूरी तरह कायाकल्प कराने का काम किया गया है। आज एक स्तरीय शिक्षा, गुणवत्तापरक शिक्षा देने के साथ साथ जो टीचर कभी जाते नहीं थे, पढ़ाते नहीं थे, उनको भी उनकी हाजिरी शुरू हुई, पढ़ाना शुरू हुआ और एक गुणवत्तापरक शिक्षा का वातावरण बना है। और मैं समझता हूँ कि किसी भी देश और प्रदेश के लिए ये महती आवश्यकता है कि वहाँ के बच्चे शिक्षित हों, वहाँ के बच्चे योग्य हों, क्षमतावान हों, तभी हमारा आने वाली पीढ़ी जब सक्षम होगी, योग्य होगी, पढ़ी लिखी होगी और गुणवत्तापरक शिक्षा के साथ आगे बढ़ती हुई नजर आएगी, तभी उसका प्रदेश का, देश का, समाज का और परिवार का कल्याण और भलाई तभी हो सकती है।
एक सवाल ये था कि UTTAR PRADESH में एनसीईआरटी ने एक बड़ा पाठ्यक्रम में फेरबदल किया है, निराला को हटा दिया गया, फिराक गोरखपुरी को हटा दिया गया, इनको बच्चे पढ़ते थे, जानते थे कि ये लोग कौन हैं। अब एनसीईआरटी ने ये फैसला लिया है, इसको किस तरह से देखते हैं?
देखिए, मैं समझता हूँ कि जो भी निर्णय एनसीईआरटी के द्वारा लिए जा रहे हैं या लिए गए हैं, वो सब राष्ट्र हित में, देश हित में और इतिहास के हित में सब लिए गए हैं। और कुछ न कुछ यदि हटाया गया है तो उससे भी बेटर कुछ समाहित करने का प्रयास किया गया होगा। और जहाँ जहाँ कुछ चीज़ें चेंज हुई हैं तो वो समाज हित में, देश हित में, प्रदेश हित में और शिक्षा हित में होंगी।
स्वामी प्रसाद मौर्य वाई श्रेणी की मांग कर रहे थे कि वाई श्रेणी की सुरक्षा प्रदान की जाए, राजू दास के साथ उनका हमला हुआ और आज हाई कोर्ट ने उनकी याचिका को खारिज कर दिया।
इसी के लिए तो नहीं सब कर रहे थे, सुरक्षा प्राप्ति के लिए ही तो सब प्रयास नहीं था इनका। मुझे ऐसा लगता है कि सुरक्षा बढ़वाने के लिए, सुरक्षा लेने के लिए ही क्या सब अनर्गल बयानबाजी, अनर्गल प्रलाप, अनर्गल आरोपित करना, रामायण पर टिप्पणियां करना, रामचरितमानस पर टिप्पणियां करना, इसी का हिस्सा तो नहीं थी। सुरक्षा प्राप्त करने के लिए ये सब सुनियोजित तरीके से पहले से
नहीं तो वो तो कह रहे थे कि ये एक चौपाई सुनाई थी, जय वर्णाधम तेली कुम्हारा, स्वपच किरात कोल कलवारा। कह रहे हैं इसमें सबका जो दलित हैं, पिछड़े हैं, इनका अपमान किया गया है, खाली उन पंक्तियों को हटाने की बात कर रहे हैं हम।
देखिए, मैं समझता हूँ कि रामायण ऐसा ग्रंथ है जिसमें पूरे समाज को राम राज्य की परिकल्पना, जहाँ कोई दुखी न हो, जहाँ ऊंच नीच का भेदभाव न हो, अगड़ा पिछड़ा ऊंचा नीचा का कहीं कुछ न हो, वो राम राज्य होता है। उसी की परिकल्पना आज हमारी भारतीय जनता पार्टी लागू करने जा रही है। उसी परिकल्पना के आधार पर अपनी नीतियां और रीतियां हम लोग आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं और इसी परिकल्पना का साकार स्वरूप दिया जाएगा, ऐसा हमारा प्रयास है। और मैं समझता हूँ कि ऊंचा नीचा अगड़ा पिछड़ा बहुत बीती बातें हो गई। आज सबका साथ सबके विकास के साथ भारतीय जनता पार्टी और उनकी दोनों सरकारें आदरणीय मोदी जी और योगी जी के नेतृत्व में आगे बढ़ने का काम कर रही है। जहाँ किसी के साथ अन्याय न हो, किसी के साथ अत्याचार न हो, क्या किसी भी जात में जन्मा हो, उसको पूरा अधिकार है, मौलिक अधिकार है कि उसके हितों की संरक्षण और पूरी सुविधा और संरक्षण हितों की चिंता करी है। उसी पर सरकार आगे बढ़ रही है और सबके साथ सबके विकास के साथ हम लोग आगे बढ़े हैं। अब ये बातें बहुत पुरानी हो गई हैं और जनता भी स्वीकार करने वाली नहीं है। अगड़ा पिछड़ा ऊंचा नीचा ये और वो, ये भेदभाव की बातें केवल वोट के लिए, निजी स्वार्थ के लिए और राजनीतिक इच्छा शक्ति पूरी करने के लिए अब ये सफल होने वाली नहीं है।
एक आखिरी सवाल ले लीजिए। पोस्ट कार्ड के जरिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इस बात से पूछ रहे हैं कांग्रेसी कि ये बारह बीस बीस हज़ार करोड़ रुपए किसका है, और तमाम तीन चार सवाल वो पोस्ट कार्ड भेजे जा रहे हैं। ये माना जा रहा है कि UTTAR PRADESH से टारगेट है कि एक ट्रक पोस्ट कार्ड भेज देंगे पूछने के लिए खाली प्रधानमंत्री को।
देखिए, आप भी सहमत होंगे इस बात से कि आदरणीय राहुल जी को जो सजा हुई वो न्यायालय ने दी। देश में संविधान के तहत अलग अलग संस्थाएं, न्यायपालिका, कार्यपालिका, संवैधानिक संस्था अलग अलग सब बनी हुई हैं। अगर न्यायपालिका ने उन्हें दंडित किया और दो साल पर सजा के साथ प्रावधान यह है कि जिसकी भी जनप्रतिनिधि की दो साल की सजा होगी उसकी सदस्यता स्वतः ही रद्द हो जाएगी, रद्द हो गई। अगर उनको उस बात से ऐतराज है या अपनी सजा के प्रति उन्हें अन्याय लगता है तो संबंधित न्यायालय में वो गए भी हैं, कल गए हैं, वहाँ जाएंगे तो न्यायालय जो भी निर्णय आएगा उससे भी उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय मतलब अभी लोअर कोर्ट ने उन्हें,
ये चिट्ठियों के बारे में क्या कहेंगे, क्योंकि ये सब तो जा ही रहे हैं।
मैं मैं वहीं मैं वहीं आ रहा हूँ, तो वो एक विषय न्यायपालिका का अलग है, लेकिन इस विषय को लेके केवल चूंकि लोकसभा के चुनाव नजदीक हैं, वो राजनीतिक तौर पर बनाने के लिए ये सब उपक्रम किए जा रहे हैं। मैं समझता हूँ कि इसमें कोई दम नहीं है। ये विषय बिल्कुल अलग है। न्यायपालिका में जाएं, जो न्यायपालिका का आदेश करना उसके न्यायालय के आदेश को मानना सबका दायित्व है। निश्चित रूप से केवल यह करना कि उनकी जो सजा हुई उसके आधार पर सदस्यता गई, उसको राजनीतिक रंग दे करके चिट्ठियां भेजना, राजनीतिक स्वरूप देना, प्रदर्शन करना, धरने करना, ये मैं मैं समझता हूँ औचित्यपूर्ण नहीं है।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने सुना Jaiveer Singh UTTAR PRADESH सरकार में कैबिनेट मंत्री हैं, उन्होंने सभी चीज़ों पर बेबाकी से अपनी राय रखी और राहुल गांधी को लेकर, कांग्रेस को लेकर उन्होंने एक बात कही कि अगर राहुल गांधी को सज़ा हुई है तो इसको लेकर राजनीति नहीं होनी चाहिए। कैमरामैन आशीष के साथ सीमाब नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।